नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज से हुई Holashtak की शुरुआत। बिहार के Rohu मछली को जल्द मिल सकता है GI tag. Mid day meal में बच्चों को अब मिलेगा मोटा अनाज। होली को लेकर वापस लौटने वालों की इस वजह से बढ़ी टेंशन। बिहार के Mukesh kumar की सगाई की तस्वीरें हो रही है वायरल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज से हुई Holashtak की शुरुआत। रंगों का त्योहार होली में अब कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में आज से Holashtak की भी शुरुआत हो गई है। इसमें ढोलक झाल के साथ शाम ढलते ही चौपाल सजाया जाता है, तो फिर कहीं अबीर तो कहीं गुलाल उड़ने शुरू हो जाते हैं। बता दें कि होली के चौपाल में जब फगुआ के गीत गूंजते हैं तो लोग मस्ती के सरोवर में डूब जाते हैं। हर गली मोहल्ले टोला में फगुआ गीत चल रहा है और वहां के लोग होली के रंग में रंगने शुरू हो गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गाँव के लोगों के अनुसार यह परंपरा सदियों से चली आ रही है। मालूम हो कि फगुआ बसंत ऋतु के आगमन के साथ शुरू हो जाती है। वहीं फागुन में प्रकृति भी अपना सौंदर्य बिखेरती है। इस कारण इस समय हर तरफ खुशनुमा माहौल बना रहता है और लोग अबीर और गुलाल के साथ फगुआ के गीत गाकर इस अवसर में मस्ती करते हैं। बिहार के Rohu मछली को जल्द मिल सकता है GI tag. पशुपालन विभाग के द्वारा बिहार के Rohu मछली को GI tag मिल सके, इसके लिए जिला स्तरीय कमेटी बनाई गई है, जो Rohu मछली का अध्ययन कर उसके विशेषताओं से जुड़ी रिपोर्ट तैयार करेगी और उसी रिपोर्ट के आधार पर केंद्र सरकार से केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय से बिहार सरकार के द्वारा Rohu मछली के लिए GI tag की मांग की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Rohu मछली मूल रूप से मिथिला क्षेत्र की प्रजाति मानी जाती है। वहीं अगर केंद्र सरकार की ओर से Rohu मछली को GI tag दे दी जाती है तो इसे वैश्विक बाजार और एक नई पहचान मिलेगी, जिससे इसके उत्पादन में लगे लोगों को फायदा मिलेगा और साथ ही उन लोगों की आमदनी में भी बढ़ोतरी होगी। जानकारी के लिए बता दें कि अगर Rohu मछली को GI tag दे दी जाती है तो यह बिहार का छठा ऐसा उत्पाद होगा जिसे GI tag मिला हो। अब तक बिहार के मिथिला मखाना, कतरनी चावल, जुर्दालू आम और मगही पान को GI tag मिल चुका है। बिहार विधानमंडल का बजट सत्र राज्यपाल के अभिभाषण के साथ हुआ शुरू। आज से बिहार विधानमंडल के बजट सत्र की शुरुआत हो गई है। बता दें कि आज के बजट सत्र की शुरुआत सबसे पहले राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर के अभिभाषण से हुई, जिसमें राज्यपाल ने राज्य सरकार द्वारा किए गए विकास कार्यों और आने वाले समय में सरकार की योजना को सबके सामने रखा। मालूम हो कि आज के सत्र में दोनों सदनों के सदस्यों के साथ साथ बिहार विधानसभा के अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी और विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर भी मौजूद रहे। वहीं राज्यपाल ने अपने अभिभाषण के दौरान कहा कि राज्य सरकार के द्वारा हमेशा से सुशासन और न्याय के साथ विकास पर जोर दिया गया है। राज्य के लोगों को किसी भी तरह की आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए सरकार की ओर से डायल 112 आपातकालीन सेवा की शुरुआत भी की गई है। राज्य सरकार के द्वारा पुलिस अनुसंधान को तकनीकी रूप से अधिक सक्षम बनाने के लिए सब 12 क्षेत्रों में विधि विज्ञान प्रयोगशाला स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। इसके साथ ही राज्यपाल ने सरकार की कई उपलब्धियों को सदन में सभी के सामने रखा।
विमान में इस तरह हुई सारण MP और DM की भेंट। शायद आपको इस बात की जानकारी न हो कि बिहार के सारण जिला सांसद राजीव प्रताप रूडी एक कुशल पायलट भी हैं और वह अक्सर कमर्शियल पायलट के रूप में नजर आते हैं। ऐसे में एक बार फिर वह बीते दिन इंडिगो की दिल्ली से पटना आ रही फ्लाइट को उड़ा रहे थे। लेकिन इसमें सबसे दिलचस्प बात यह है कि जिस फ्लाइट को वह उड़ा रहे थे उसी फ्लाइट में सारण DM राजेश मीणा भी अपने परिवार के साथ मौजूद थे। वहीं जब इस बात की जानकारी DM राजेश मीणा को मिली तो वह हैरान हो गए और अपने क्षेत्र के सांसद से मिलने की इच्छा जाहिर करने लगे। जिसके बाद जब इस बात की खबर सांसद राजीव प्रताप रूडी को मिली तो वह तुरंत DM से मिलने आ गए और फिर पटना में फ्लाइट उतरने के बाद काफी देर तक सारण के विकास को लेकर बातचीत भी की। उसके बाद DM ने सांसद के साथ सेल्फी ली और इस यात्रा को स्पेशल बताया। बिहार के Mukesh kumar की सगाई की तस्वीरें हो रही हैं वायरल। भारतीय टीम के तेज गेंदबाज Mukesh kumar एक बार फिर से सुर्खियों में हैं। इस बार वे अपने निजी जीवन को लेकर सुर्खियों में हैं। बता दें कि बिहार का बेटा Mukesh kumar आईपीएल 2023 के ऑक्शन में 5.50 करोड़ में बिके थे। अब उन्होंने अपने जीवन साथी का चयन कर लिया है। Mukesh kumar ने गोपालगंज के एक होटल में अपनी दोस्त दिव्या सिंह से सगाई कर ली। दिव्या छपरा की रहने वाली है। मीडिया में चल रही खबरों की माने तो इन दोनों की शादी आईपीएल 2023 के समाप्त होने के बाद हो सकती है। Mukesh kumar की रिंग सेरेमनी की तस्वीरें अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। वायरल हो रही इन तस्वीरों में आप Mukesh kumar और दिव्या का स्टेज पर डांस करते हुए भी देख सकते हैं। मुकेश की तरह दिव्या भी एक साधारण परिवार से आती है। मुकेश के रिंग सेरेमनी कार्यक्रम में गोपालगंज के जिलाधिकारी doctor Naval Kishore Chaudhary, SDM doctor Pradeep Kumar, SDPO Sanjeev Kumar, उद्योगपति व राजद नेता दिलीप सिंह समेत परिवार के सदस्य और उनके क्रिकेटर दोस्त शामिल हुए। मिड डे मील में बच्चों को अब मिलेगा मोटा अनाज। विभाग की ओर से दिशा निर्देश जारी कर यह कहा गया है कि अब बच्चों को दोपहर में दिए जाने वाले मिड डे मील में मोटे अनाज से भी बने भोजन दिए जाए और साथ ही शिक्षक स्कूलों में चेतना सत्र के दौरान बच्चों को मोटे अनाज के फायदे के बारे में जानकारी दे और उन्हें घर के भोजन में भी मोटे अनाज को शामिल करने के लिए जागरूक करे। बता दें कि मिड डे मील के तहत बच्चों को एक दिन मोटे अनाज से बने भोजन भी दिए जाएंगे। हालांकि इस नियम को कब से लागू किया जाएगा इसके लिए अब तक कोई जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन इस नियम को लागू करने का निर्णय राज्य कार्यालय को खाद्य निगम के साथ सहमति बनाकर ही करना है। इसके साथ ही यूजीसी की ओर से सभी कॉलेजों और विश्वविद्यालयों को भी पत्र भेज कहा गया है कि हॉस्टल और कैंटीन में भी मोटे अनाज से बने भोजन को उपलब्ध करवाया जाए। मालूम हो कि चौथे कृषि रोड मैप में बिहार सरकार की ओर से मोटे अनाजों को भी शामिल किया गया है। होली को लेकर वापस लौटने वालों की इस वजह से बढ़ी टेंशन। कुछ दिनों में होली आने वाली है और ऐसे में लोग अपने घर पहुंचने की कोशिश में लगे हुए हैं। ऐसे में एक तरफ जहां हवाई जहाज के टिकटों के दाम आसमान छू रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर ट्रेनों में नो रूम हो गया है, जिससे यात्रियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि होली को लेकर यात्रियों का विमानों पर काफी दबाव है। इसके बावजूद भी विमानों की संख्या में तो इजाफा नहीं किया गया है, लेकिन टिकटों के दामों में इजाफा कर दिया गया है। बताया जाता है कि अगर विमानों की संख्या को बढ़ा दी जाती है तो हवाई किराया में अंकुश लगाया जा सकता है। हालांकि रेलवे के द्वारा होली को देखते हुए होली स्पेशल ट्रेनें चलाई तो जा रही है, लेकिन उसका भी यात्रियों को कुछ फायदा नहीं मिल पा रहा है। दरुआबाड़ी गांव से वाल्मीकि नगर जाने का रास्ता हुआ साफ। वर्षों के इंतजार के बाद अब पश्चिमी चंपारण के लोगों की बहुत पुरानी मांग को पूरा करते हुए वन विभाग के द्वारा दरुआबड़ी गांव से दो नहर होते हुए वाल्मीकि नगर जाना संभव करने के लिए मार्ग पर सड़क बनाने को लेकर बिहार सरकार को एनओसी जारी कर दिया गया है, जिसके बाद यह उम्मीद की जा रही है कि एनओसी मिलने के बाद जल्द ही सड़क निर्माण का कार्य शुरू हो सकता है। वहीं सड़क के निर्माण को लेकर पथ निर्माण विभाग के सूत्रों के अनुसार विभाग के द्वारा इस सड़क के निर्माण को लेकर प्रक्रिया शुरू भी कर दी गई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार सड़क निर्माण को लेकर सर्वे का काम पूरा कर लिया गया है। अब डीपीआर तैयार कर टेंडर जारी किया जाएगा। जिलाधिकारी के द्वारा इस सड़क के निर्माण को लेकर सख्त आदेश दिया गया है कि इस कार्य को जल्द से जल्द पूरा किया जाए। पुलिस दिवस कार्यक्रम पर सीएम नीतीश ने कही ये बात। बीते दिन बिहार की राजधानी पटना में स्थित मिथिलेश स्टेडियम में पुलिस दिवस के मौके पर आयोजित कार्यक्रम के अवसर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मुख्य सचिव आमिर सुबहानी और गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद को खड़ा कर यह वादा लिया गया कि वे जल्द से जल्द पुलिस बहाली का काम पूरा करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने समारोह में मौजूद रिटायर्ड अधिकारियों की ओर इशारा करते हुए कहा कि जब पिछले वर्ष इस कार्यक्रम को आयोजित किया गया था उस दौरान भी अधिकारियों ने खड़ा होकर कहा था कि तेजी के साथ पुलिस बहाली की जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। आप लोगों के पास समय है, इसलिए आप सभी तेजी से इस काम को पूरा कीजिए। इसके साथ ही सीएम नीतीश ने कहा कि हम हाथ जोड़कर कहते हैं कि आप सभी पुराने निर्देश को याद रखिएगा। अप्रैल से गांधी मैदान से हाजीपुर तक इस रेट में मिलेगी ऑटो सुविधा। पटना की खूबसूरती में चार चांद लगाने वाला मरीन ड्राइव पर अब पब्लिक ऑटो भी चलेंगे। बता दें कि अप्रैल महीने से गांधी मैदान से गंगा पाथवे होते हुए दीघा, सोनपुर और हाजीपुर स्टेशन तक पटना और गंगा नदी पार रहने वाले लोगों को आने जाने में काफी सुविधा मिलेगी। यानी कि अप्रैल महीने से लोगों को हाजीपुर या सोनपुर जाने आने के लिए गोलंबर जाकर ऑटो नहीं पकड़नी होगी, वे सीधे गांधी मैदान या दीघा से भी ऑटो पकड़ सकते हैं। इसके अलावा लोगों को मरीन ड्राइव जाने के लिए प्राइवेट गाड़ी का उपयोग नहीं करना होगा, क्योंकि 1 अप्रैल से मरीन ड्राइव जाने के लिए लोगों को पब्लिक गाड़ी भी मिल जाएगी। बता दें कि इसके लिए विभागीय स्तर पर ऑटो चालक से बात हो गई है। मालूम हो कि गांधी मैदान से मरीन ड्राइव के लिए भाड़ा 20 रुपए होगा, वहीं दीघा के लिए भी 20 रुपए। इसके अलावा सोनपुर का 50 रुपए, हाजीपुर का 70 रुपए भाड़ा निर्धारित किया गया है। मेघालय नागालैंड विधानसभा चुनाव के लिए शुरू हुई वोटिंग। आज से मेघालय नागालैंड विधानसभा चुनाव के लिए वोटिंग की शुरुआत हो गई है।
ऐसे में आज यह पता चल जाएगा कि पूर्वोत्तर राज्यों में भाजपा की जड़ों को मजबूत करने में पीएम नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह कितना सफल होंगे। वहीं दूसरी ओर आज यह भी पता चल जाएगा कि बिहार से बाहर राजद और जदयू का विस्तार देने के लिए पहल करने वाले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की प्रतिष्ठा बच पाती है या नहीं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दोनों राज्यों में कुल 921 प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला होने वाला है। मालूम हो कि कुल 60 में से 59 सीटों पर चुनाव की प्रक्रिया चल रही है, जिसके वोटों की गिनती 2 मार्च को की जानी है। इस दिन होगी मांझी के गरीब संपर्क सम्मेलन की शुरुआत। बीते दिन यानी कि रविवार को बिहार के गया जिले के गांधी मैदान में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के नेता जीतन राम मांझी के नेतृत्व में गरीब जगाओ रैली आयोजित की गई, जिसमें जीतन राम मांझी ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि आने वाले 23 अप्रैल को दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में हमारी पार्टी की ओर से गरीब संपर्क सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि दिल्ली में होने वाले इस कार्यक्रम में सभी कार्यकर्ताओं को न्योता दिया जाएगा। अब तक हमारी पार्टी के द्वारा जो भी सोचा गया है वह करके दिखाया गया है। हमारे द्वारा चलाया गया गरीब संपर्क यात्रा भी सफल रहा। उसके बाद गया के गांधी मैदान में भी रैली की, जहां लोगों की भीड़ भी जुटी थी। वहीं अब हम दिल्ली के तालकटोरा मैदान में भी गरीब संपर्क सम्मेलन करेंगे और अपने कई मुद्दों को लोगों के सामने रखेंगे। KL Rahul पहुंचे महाकाल की शरण में। इन दिनों भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाज KL Rahul और उनकी पत्नी आथिया शेट्टी की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है, जिसमें वे दोनों उज्जैन में महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग पहुंचकर बाबा महाकाल के दर्शन करते नजर आ रहे हैं। दरअसल इन दिनों KL Rahul अपने खराब फॉर्म से जूझ रहे हैं, जिस वजह से उनसे कप्तानी की जिम्मेदारी भी छीन ली गई है। हालांकि उन्हें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले जाने वाले तीसरे टेस्ट मैच में, जिसकी शुरुआत 1 मार्च से होनी है, उसमें भारतीय टीम में उनका चयन किया गया है। वहीं तीसरे टेस्ट मैच से पहले KL Rahul अपनी पत्नी महाकाल के दर्शन करते नजर आ रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले गए 2 टेस्ट मैच में KL Rahul का बल्ला खामोश रहा। पूर्व न्यायाधीश मार्कंडेय काटजू ने नेहा सिंह राठौर को मिली नोटिस को लेकर कही ये बात। लोक गायिका नेहा सिंह राठौर कुछ दिनों पहले यूपी पुलिस के द्वारा उनके गाने यूपी में काबा पार्ट 2 को लेकर नोटिस जारी किया गया था। वहीं अब उस नोटिस को लेकर पूर्व न्यायाधीश श्री मार्कंडेय काटजू ने बताया है कि नेहा सिंह राठौर को यह नोटिस मिलनी चाहिए थी या नहीं। इस बात की जानकारी नेहा सिंह राठौर के द्वारा एक ट्वीट शेयर कर दी गई। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश श्री मार्कंडेय काटजू जी ने उत्तर प्रदेश पुलिस की तरफ से मुझे भेजे गए नोटिस को अवैध बताया है और मुझे आश्वासन दिया है कि भारत की न्यायपालिका न्याय के पक्ष में मेरे साथ खड़ी है। जिस पीड़ा को मैं और मेरा परिवार झेल रहा है उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। बता दें कि मार्कंडेय काटजू ने कहा था कि भोजपुरी लोक गायिका नेहा सिंह राठौर को कानपुर पुलिस ने नोटिस दिया है, जिससे उन्हें ऐसी मानसिकता पीड़ा हुई है कि उन्हें भर्ती होना पड़ा और साथ ही उनके पति को भी अपनी नौकरी छोड़नी पड़ी। पर उनका क्राइम क्या था कि उन्होंने यूपी सरकार की आलोचना की।
जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल 107.22 रुपए और डीजल 94.02 रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल 107.91 रुपए और डीजल 94.64 रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत 108.72 रुपए और डीजल 95.40 रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत 108.26 रुपए और डीजल की कीमत 94.97 रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत 108.31 रुपए और डीजल की कीमत 95.04 रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल 109.40 रुपए प्रति लीटर और डीजल 96.04 रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुश कुमार यादव, उमेश ऋषिदेव, सत्यनारायण चौधरी, भोला कुमार, अनवर करीम खान, प्रीति यादव आजाद, कन्हैया कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, सोनू कुमार चंद्रवंशी, कविता कुमारी, कौशलेंद्र कुमार सना, धीरेन्द्र कुमार ऋषिदेव, अंशु प्रिया, घनश्याम कुमार, महमूद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Rohu मछली को GI tag मिलने से बिहार को कितना लाभ मिलेगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।